हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम क्लर्क का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। ये वीडियो का लास्ट पार्ट है। हम तीन पार्ट पहले ही सॉल्व कर चुके हैं, जिसमें हमने 126 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। सारे क्वेश्चंस के डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस दी गई है, जहाँ पर ज़रूरी है उनसे क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं या क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो देखते हैं हमारा question number 127, which is the oldest Veda. आपको बताना सबसे पुराना वेद कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, ऋग्वेदा। तो आइए जानते हैं हमारे इन ऑप्शंस के बारे में। तो वेदा का जो हमारा मतलब होता है वो होता है हमारा नॉलेज। पूछा जा सकता है कि आपको बताना है कि वेद का मीनिंग क्या होता है। अगर आप बात करते हैं ऋग्वेदा की, तो इसमें हमारे 1028 हाइम्स होते हैं, ये पहले पूछा गया है। और इसमें हमारे कितने मंडल्स होते हैं? 10 मंडल हैं। और जो उसका थर्ड मंडल है उससे हमारा गायत्री मंत्र लिया गया है। और आपका जो गायत्री मंत्र है हमारे सन गॉड सावित्री को समर्पित है, ये आप याद रख सकते हैं। बात करते हैं हमारे सामवेदा की, तो इसमें आपकी मेलोडीज हैं। अगर आप बात करती हैं यजुर्वेद की, तो यजुर्वेद में आपके प्रोसीजर हैं जो आपके सेक्रीफाइसेस हैं उसके लिए इसमें आपके प्रोसीजर्स बताए हैं। और अगर आप बात करें अथर्ववेद की, तो अथर्ववेद में आपके मैजिकल फॉर्मूलाज हैं, ये आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Buddhism and Jainism both gave stress on. आपको बताना है जो हमारा बौद्ध धर्म था और जैन धर्म था, उन्होंने किसके ऊपर ज़्यादा अपना फोकस रखा या ज़्यादा जोर दिया। तो इसमें आप देख सकते हैं वर्शिप ऑफ गॉड, ऐसा तो कुछ भी नहीं था। उन्होंने जो ज़्यादा हमारा फोकस किया वो उन्होंने फोकस किया नॉन वायलेंस पे, अहिंसा पे। तो ऑप्शन भी आपका राइट आंसर होगा। तो आइए जान, जानते हैं हमारे जैनिज़्म के बारे में। जैनिज़्म के बारे में जानते हैं। तो जो हमारा जो जैन धर्म था उसकी स्थापना किसने की थी? हमारे जो थे ऋषभ नाथ। और जो हमारे ट्वेंटी थर्ड गुरु कौन थे ये पूछा जाता है कई बार, उनका नाम है पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ। और जो हमारे लास्ट गुरु थे ट्वेंटी फोर्थ, वो थे हमारे महावीरा, वर्धमान महावीरा। और जो ये गुरुज हैं इन्हें हम क्या करते हैं, क्या क्या कहते हैं, तीर्थनाकर। जितने भी चौबीस गुरु हैं हमें इन्हें तीर्थनाकर भी कहते हैं। तो ये चीज़ें आप बुद्धिज़्म सॉरी जैनिज़्म के बारे में याद रख सकते हैं। अगर आप बात करते हैं बुद्धिज़्म की, जो बुद्धिज़्म का शुरुआत की थी वो हमारे सिद्धार्थ जी ने की थी और इन्हें ही हम गौतम बुद्धा के नाम से भी जानते हैं, गौतम बुद्धा। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में, लुम्बिनी में। और ये हमारे साक्या क्लैन से संबंध रखते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। इनके जो फादर थे उनका नाम था शुद्धोधना, शुद्धोधना, शुद्धोधना। और जो इनकी मदर थी वो थी महामाया। इनके जन्म के बाद ही, गौतम बुद्ध के जन्म के बाद ही इनकी जो मदर थे वो एक्सपायर हो गए थे। और जिनकी जो स्टेप मदर थी गौतमी, इन्होंने ही इनका पालन पोषण किया। और जो गौतम बुद्ध थे इन्हें थर्टी फाइव ईयर्स की एज में एनलाइटमेंट या जिसे हम निर्वाणा कहते हैं वो एक बोध गया में हुआ था, एक पीपल ट्री के अंडर। बोध गया में पीपल ट्री के अंडर इन्हें एनलाइटमेंट या निर्वाणा हुआ था। ये चीज़ें आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Indus valley civilization was discovered in. आपको बताना है सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कब हुई थी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 1920 एडी में। और किसने की थी? ये थे हमारे, अगर आप बात करें हमारी जो इसकी एक साइट थी हड़प्पा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हड़प्पा की जो हमारी इसमें एक साइट थी हड़प्पा, उसकी जो खोज की थी वो किसने की थी? D R Sahni. और जो हमारी Indus valley Indus valley civilization है हमारी ब्रॉन्ज एज से ताल्लुक़ रखती है। और जो हमारा हड़प्पा था वो हमारा रावी रिवर के किनारे पे बसता था। तो ये चीज़ें आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the first monarch of Magadha kingdom in the six century was. आपको बताना है मगध राजशाही के छठी शताब्दी के पहले राजा कौन थे। इसके जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए बिंबिसार। तो बिंबिसार के बारे में बात करते हैं, हमारे हर्यंका डायनेस्टी से ताल्लुक रखते थे और ये हमारे कंटेम्प्रेरी थे गौतम बुद्धा के और महावीरा के। और बात करते हैं अजात शत्रु। तो जो अजात शत्रु थे ये बिंबिसार के बेटे थे और अजात शत्रु ने ही अपने फादर को, बिंबिसार को मार दिया था ताकि वो अपना उनसे राजशाह छीन सके। और बात करते हैं हमारी चंद्रगुप्त मौर्य की। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो हमारे, इन्हें हम सेंड्रोकोटस के नाम से भी जानते हैं या फिर एंड्रोकोटस इसके नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first metallic coin used in India was. आपको बताना भारत में पहली बार धातु के सिक्के उपयोग किस जगह पर किए गए। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, सॉरी, इसका जो राइट आंसर है हमारा option D, Bihar and eastern UP. Next question है हमारा, the Mauryan dynasty was overthrown by. Maurya राजशाही को किसने उखाड़ फेंका था? इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी, पुष्यमित्र शुंगा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Sufi sect developed in which region. आपको बताना सूफी संप्रदाय किस धर्म में बढ़ा। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा option B, Islam. Next question है हमारा, the capital of Kakatiya dynasty was. आपको बताना है काकतीय राजशाही की राजधानी क्या थी। इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, Warangal. When Akbar was young his guardian was. आपको बताना जब अकबर जवान थे तो उनके संरक्षक कौन थे। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, बैरम खान। और बात करते हैं हमारे अबुल फजल। जो अबुल फजल थे ये इनके वजीर थे और अबुल फजल ने ही अकबरनामा भी लिखा है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, अकबरनामा। बात करते हैं हमारी फैजी की। तो फैजी ये थे अबुल फजल के ही ये ब्रदर थे और ये एक हिस्टोरियन भी थे। इनका फेमस वर्क है लीलावती मैथ्स में, और इन्हें अकबर ने अपने बेटे को पढ़ाने के लिए रखा हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है when did Vasco da Gama come to India? आपको बताना है वास्को डिगामा भारत में कब आया था। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी चौदह सौ अठानवे में। और कहाँ से आया था? केप ऑफ गुड होप। जो पुर्तगाली थे वो भारत में मसालों का व्यापार करने आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Kirti Stambha at Chittor was built by. आपको बताना है जो हमारा कीर्ति स्तंभ है चित्तौड़ में किसके द्वारा बनाया गया था। उसका जो राइट आंसर है option C Rana Kumbha. Next question है हमारा the Mathura school of art flourish during the reign of. आपको बताना है मथुरा काल कला विद्यालय किसके शासन में फला फूला। इसका जो हमारा राइट आंसर है option A Kanishka. The tomb of Babur is at. आपको बताना है बाबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option B Kabul. Who is the author of Ashtadhyayi? आपको बताना अष्टाध्यायी के रचयिता कौन है। ये हमारे हैं पाणिनि। आर्यभट्ट तो हमारे मैथमेटिशियन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है who looted temple of Somnath. ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो जिसका हमारा राइट आंसर है सोमनाथ मंदिर को किसने लूटा था? ये हमारे Mahmud Ghazni. Who is regarded as the greatest law giver of ancient India? आपको बताना है पुरातन भारत के महान न्यायकर्ता किस नाम से किसे माना जाता था। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी मनु। पतंजलि जो थे इन्होंने हमारे जो योगा का योगा इन्होंने शुरू किया था। पाणिनि को हम ग्रामर से इन्होंने ग्रामर और जो हमारे कौटिल्य थे इन्हें ही हम विष्णु गुप्त भी कहते थे। और ये इनका जो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है Swaraj party was formed in which year? आपको बताना है स्वराज पार्टी कब बनी थी। इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी 1925। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the founder of Muslim League in India? आपको बताना भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Gandhi Irwin pact proclaimed the suspension of. आपको बताना है गांधी इरविन संधि के द्वारा इस आंदोलन को स्थगित किया गया। इसका जो हमारा राइट आंसर है option B option C civil disobedience movement, सविनय अवज्ञा आंदोलन।
जो हमारा क्विट इंडिया मूवमेंट था ये हमारा 11 अगस्त 1942 को स्टार्ट हुआ था और जो हमारा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था ये हमारा 1920 से 1922 तक चला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Indian National Congress split for the first time in its session at. आपको बताना है भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? तो ऑप्शन बी सूरत अधिवेशन में। कांग्रेस की फॉर्मेशन कब हुई थी? ये अठारह सौ पचासी में, और किसने की थी? ए ओ ह्यूम, ये हमारे एक अंग्रेज थे। The first state to become bifurcated after independence, आपको बताना है स्वतंत्रता के बाद सबसे पहले विभाजित होने वाला राज्य कौन सा था? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए बॉम्बे, जिसे आज हम मुंबई के नाम से जानते हैं। Right to equality before law is, आपको बताना है विधि के विधि के अनुसार समानता का अधिकार है, ये हमारा कौन सा राइट है? ये हमारा सिविल राइट है। A money bill passed by the Lok Sabha has to be passed by Rajya Sabha within, आपको बताना है कि जो मनी बिल है जब वो आपके लोकसभा से पास होता है तो राज्यसभा में वो कितने दिनों के अंदर पास होना उसका ज़रूरी है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option A fourteen days. Rajya Sabha can have maximum strength of, आपको बताना है राज्यसभा की मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी हो सकती है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है who holds office during the pleasure of president, आपको बताना है राष्ट्रपति के आराम के समय उनका कार्य कौन संभालता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी गवर्नर। जो स्टेट्स के जो गवर्नर होता है उन्हें प्रेसिडेंट ही अपॉइंट कर, करता है, वो उन्हें अपनी इच्छा के अनुसार कभी भी अपॉइंट कर सकता है, रिमूव कर सकता है, इसीलिए ही ये इन्होंने प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट कहा है कि जब मर्जी हुई चेंज कर दिया या हटा दिया या लगा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है the union council of minister is collectively responsible to, केंद्रीय मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति जिम्मेदार होता है? ये हमारे हाउस ऑफ पीपल के प्रति जिम्मेवार होता है, जिसे हम लोकसभा भी कहते हैं। Which tax is levied by the state government only, आपको बताना है कौन सा टैक्स आपकी जो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा ही लगाया जाता है। इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन ए एंटरटेनमेंट टैक्स। देखिए आप इसे कैसे याद रख सकते हैं, जब भी हमारी मूवीज़ रिलीज़ होती है तो कई बार कुछ स्टेट्स ऐसे कहते हैं कि हम इस पर कुछ भी टैक्स नहीं लगाएंगे, वो हमारा एंटरटेनमेंट टैक्स ही होता है, बाकी टैक्स तो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, जो हमारा एंटरटेनमेंट टैक्स है वो हमारा सिर्फ स्टेट स्टेट गवर्नमेंट ही लगाती है, उनकी अपनी मर्जी है वो कितना भी लगाना चाहे। Next question is which of the following is not a writ issued by a superior court to an inferior court. आपको बताना है इनमें से कौन सी याचिका उच्च कोर्ट द्वारा निम्न कोर्ट को जारी नहीं की जाती। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी, को वारंटो। तो देखिए हमारे पास कितने टाइप की रिट्स होती हैं, ये भी पूछा जाता है। हमारे पास पांच टाइप की रिट्स होती है। अगर हम बात करें आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट इसके अंडर हमारी रिट्स इशू कर सकता है। अगर आप बात करते हैं आर्टिकल 226 पूछा जाता है तो इस पर हमारा हाई कोर्ट रिट इश्यूज कर सकता है। और जो हमारा जनरली जो सुप्रीम कोर्ट जो रिट इश्यूज करता है वो हमारे फंडामेंटल राइट्स के लिए यूज़ करता है, इसीलिए ही सुप्रीम कोर्ट को गार्जियन ऑफ फंडामेंटल राइट भी कहा जाता है या हमारा गार्जियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। बाकी जो हमारा हाई कोर्ट होता है उसके पास वो फंडामेंटल राइट्स के लिए भी कर सकता है और कोई हमारा अदर पर्पस हो उसके लिए भी यूज़ कर सकता है। आप ये याद रख सकते हैं। बात करते हैं हमारे पास, अगर हम बात करें हैबस हैबियस कॉर्पस, ये हमारी एक रिट होती है। तो इसका जो मीनिंग होता है हमारा to have a to have a body. ये रिट देखिए कब इश्यू होती है, जब आप किसी को, जब स्टेट आपका इलीगली इसको डिटेन कर लेता है। इसका मतलब क्या है, मान लीजिए कि आपको बिना किसी वजह से ही आपको जेल में बंद कर दिया जाता है, ठीक है। तो या तो आप अपनी उस डिटेंशन को अपोज करने के लिए आप खुद कोर्ट में जाकर आपके, या तो आप खुद अर्जी लगा सकते हैं, याचिका दायर कर सकते हैं, या आपका कोई भी दोस्त, माता पिता या कोई भी आपके उस पे बिहाफ पे एक याचिका लगा सकता है कि इन्हें इलीगली डिटेन किया गया है। तो हमारा हैबियस कॉर्पस रिट इशू होती है। बात करते हैं हमारा दूसरी मैंडेमस की। देखिए मैंडेमस का मतलब क्या होता है, वी कमांड, वी कमांड. देखिए रिट्स बहुत बार पूछी जाती हैं। इसका मतलब ये होता है कि ये रिट्स कब इशू होती हैं, जब कोई पब्लिक सर्वेंट अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर रहा होता, ठीक है, तो वो ड्यूटीज परफॉर्म करे, इसके लिए हम मैंडामस को इशू करते हैं। फिर हमारी नेक्स्ट है हमारी सर्शियोरेरी। इसका मतलब होता है to be certified, to be certified. ये कब होता है, ये हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो हमारे लोअर कोर्ट को इशू करता है। वो अपने किसी भी केस को अपने पास रेफ़र कर सकता है अगर हाई कोर्ट उस पर अपनी ड्यूटीज़ अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा हो या उसे कोई डिसीज़न पे कुछ आ, सही नहीं लग रहा हो तो वो एक रिव्यू करने के लिए ये सर्शियोररी रिट अपने से सबॉर्डिनेट कोर्ट को या लोअर कोर्ट को इशू करता है। बात करते हैं हमारी नेक्स्ट की, नेक्स्ट जो हमारी होती है प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन प्रोहिबिशन का कब होता है, इसका मतलब क्या है, टू फॉरबिड, टू फॉरबिड आप इसका मतलब याद रख सकते हैं। ये कब होती है, इन केस आपको आपका जजमेंट इलीगल है, आपने आपके जो हमारे लोअर कोर्ट हैं उन्होंने कोई जजमेंट इलीगल दिया है, ये तभी हमारी लगती है जब जजमेंट डिलीवर हो गया है, तब आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। तो हमारी प्रोहिबिशन जो हमारी रिट है वो इशू की जाती है। बात करते हैं हमारी लास्ट वन की, को वारंटो। तो इसका जो हमारा मतलब होता है बाय what authority. इसका मतलब क्या होता है, आपने कोई, आपने अगर कोई भी पब्लिक ऑफिस में आपने कोई भी पद को ग्रहण किया है बट आपने उसकी जो क्वालिफिकेशंस थी उनको फुलफिल नहीं किया। इन केस मान लो आप एक, एक टीचर हैं, आपने कोई एग्ज़ाम नहीं दिया, आपने कोई भी आपकी क्वालिफिकेशन मीट नहीं करती है, बट आप उस स्कूल में उस पब्लिक ऑफिस में टीचर लगे हो, तो आपसे कोई, तो तब ये जाके रिट इशू होती है कि आप हमें बताइए कि आपने किस बेसिस पे ये जो पब्लिक ऑफिस है या आपने जो ये पद ग्रहण किया है वो किया है। तो ये तब जाके ये रिट्स इशू होती हैं। तो आप याद रख सकते हैं कि हमारे पास पांच रिट्स होती हैं और इनका मैंने मीनिंग समझाने की कोशिश भी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which were incorporated into the constitution by amendment. आपको बताना है इनमें से कौन सा संशोधन करने पर शामिल किया गया था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option B, fundamental duties. The delimitation of the territorial constituencies in India is responsibility of, आपको बताना है भारत में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के परिसीमन की जिम्मेदारी किसकी होती है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी, इलेक्शन कमीशन की। नीति आयोग is an, आपको बताना नीति आयोग क्या है हमारा, ये हमारी एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है। देखिए कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी क्या होती है। कॉन्स्टिट्यूशन बॉडीज ये होती है जो हमारी पहले ही संविधान में लिखी जा चुकी है, जैसे हमारी यूपीएससी हो गया, आपका इलेक्शन कमीशन हो गया, आपका फाइनेंस कमीशन हो गया, commission for S C S T, ठीक है, ये जो हमारा ये चीज़ें हमारी ये कॉन्स्टिट्यूशन बॉडीज़ में आती है। स्टैट्यूटरी बॉडीज़ क्या होती है, जो गवर्नमेंट जो कमेटीज फॉर्म करती हैं उनके पास लीगल राइट्स होते हैं ताकि वो गवर्नमेंट के बिहाफ पे डिसीजन ले चुके ले सके, तो उन्हें हम स्टैट्यूटरी बॉडीज़ कहते हैं।
Seven schedule of Indian constitution deal with, आपको बताना जो हमारा सात सात भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची किससे संबंध रखती है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, three list regarding legislation. Next question है <coughs> sorry the democratic body at the lowest level of rural local self government is called. आपको बताना है जो प्रजातांत्रिक संस्था जो ग्रामीण स्तर पर सेल्फ गवर्नमेंट की सबसे निचली संस्था है उसे क्या कहते हैं। ये हमारा है ग्राम पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन है from which country did the tradition of written constitution begin. आपको बताना है कि जो हमारा रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की परंपरा थी वह किस देश से शुरू हुई थी। इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, America. Who was the speaker of first Lok Sabha. आपको बताना है फर्स्ट लोकसभा के स्पीकर कौन थे। इसका जो हमारा राइट आंसर है option A, G V Mavalankar. Which planet is at the farthest distance from the earth. आपको बताना है कौन सा ग्रह पृथ्वी से सबसे दूर है। तो जो भी ग्रह दिए गए हैं अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस ही दिए गए हैं, तो हमारा सबसे लास्ट है Neptune. Equinox occur when the sun is vertically above. आपको बताना है कि इक्विनॉक्स इक्विनॉक्स कब होता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी, जब आपका सूर्य इक्वेटर पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है USA is divided into how many time zones. आपको बताना है जो हमारा यूएसए है वो कितने टाइम जोन में बांटा गया है। इसका जो राइट आंसर है option A five. Next question is prime meridian is also called. आपको बताना जो हमारा प्राइम मेरिडियन है वो किस नाम से जाना जाता है। इसका जो हमारा राइट आंसर आंसर है वो है हमारा option D, Greenwich meridian. Next question है हमारा रोरिंग फोर्टीज आर. आपको बताना है रोरिंग फोर्टीज क्या है। इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, steady north west anti trade winds in southern hemisphere. Option D is the right answer. The ozone layer protect us from. आपको बताना है ओजोन लेयर जो है हमें किससे बचाती है। ये तो सभी को पता ही है, ये हमारी यूवी रेज से बचा बचाती है, जिसे हम अल्ट्रावायलेट रेज भी कहते हैं। The amount of albedo is in the atmosphere is about. आपको बताना है वायुमंडल में एल्बिडो की कितनी मात्रा होती है अप्रोक्सीमेटली। तो इसका जो राइट आंसर है option A forty two percent. Which cloud is known as high cloud. आपको बताना है इनमें से कौन सा उच्च मेघ जाना जाता है। इसे हम कहते हैं cirrus. Option is the right answer.
Which metal is most abundant in the earth's crust? आपको बताना है इनमें से कौन सी धातु पृथ्वी की सतह में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी एल्यूमिनियम। तो ये था हमारा क्लर्क का फुल क्वेश्चन पेपर। बाकी पार्ट्स आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैंने ऑप्शंस को भी जहाँ पर मुझे लगा ज़रूरी है मैंने वहाँ पर उन्हें एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अगर आपको लगता है कि कहीं भी कुछ मिस्टेक है तो आप कमेंट कर सकते हैं ताकि मैं आने वाले टाइम में उसे सुधार सकूं। Thank you so much.